best home theater for cinematic sound के लिए तो यार अगर आपको cinematic sound सुननी है ये टॉपिक आपके लिए कर रहा हूं तो बात करते है नमबो फोकी बात करूँ नमबो फोकी बात करूँ नमबो फोक पर यार मैंने रख्या है आपको positive comment देखने को मिल जाते है 4.6 rating देखने को मिल जाते है प्लस ये LED lighting के साथ आते तो आपको एक glossy design के साथ देखने को मिलेंगे एंड इसका जो design लुक है जा इसको LED की lighting देखने को थोड़ा सा अप पर लेकर चले जाती है इसका जो sound quality इसकी जो basic quality है वो भी सच में आपको पर देखने को मिल जाती है मैं आपको बता देना चाहता हूं ये आपको फूल फूंड़ डबल नाइन के price range में देखने को मिल जाता है लिंक पर वाइड किया हुआ है आपको full functional remote साथ में देखने को मिल जाता है 4.1 channel के साथ आते है LED display मिल जाती है प्लस आपको 105 watt का output power देख देखने को मिल जाता है मैं आपको connectivity की बात बता देता हूं तो इसमें आपको USB slot मिल जाएगा SD card slot मिल जाएगा Bluetooth आपको देखने को मिल जाता है AUX connectivity भी देखने को मिल जाता है अगर आप powerful base सुनने के शुकीन हो जा अगर आपको clear sound सुनने के शुकीन हो आपके लिए ये home theater perfect deal ह होने वाले आपको 8.5 kg इसका weight देखने को मिल जाता है stylish design है easy control है plus मैं आपको बता देना चाहता हूं जो जब्राउनिक्स है एक trusted brand है top brand में से आते हैं जिन लोगों को नहीं पता उनके लिए मैं बता रहा हूं तो यह trusted brand है top brand में से आते हैं इनके जो headphones भी आते है air words भी आते है प्लस इनके और भी like speakers वगार भी आपको देखने को मिल जाते है party speakers वगार भी देखने को मिल जाते हैं तो भी अगर आपने जाना है zebronics के और आप जा सकते हो link प्रवाइड किया हूँ है description box में सब कुछ देखने को मिल जाता है अभी आगे बात करते है नंबो 3 की बात करू नंबो 3 प्यार मैंने रखे है infinity hard rocker 410 को मतलब 410 को तो अगर मैं in home theaters की बात करूं तो सबसे पहले बई मैं आपको यह चीज़ बता देना चाहता हूँ infinity जो है वाओ JBL का ही subbrand देखने को मिल जाता है तो JBL subbrand की खासे तो यह होते कि इनकी vocal quality, base quality कभी भी 40 नहीं है अगर आप आपने headphone यूज किया है, earbud यूज किया है, home theater यूज किया है या पारी speaker यूज किया है तो आपको पता होना चाहिए, trusted brand है, Tom brand में से आता है, इसको भी 4.6 rating मिल जाती है, प्लस positive comment देखने को मिलेगा, आपको design look इस जो home theater का है वो पसंद आने वाला है, अगर मैं specification की बात करू तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये आपको 8,000 के budget range से लेकर 9,000 के price range में, पहले 9,000 के ने लगा था, आपको 9,000 के budget range में, ये prox देखने को मिल जाते है, उसके बाद, मैं आपको ये भी जीज बता देना चाहता हूँ, आपको 4.1 channel के साथ देखने को मिल तो भी अगर आप powerful, deep based सुनने के शुकीन हो, आपके लिए ये home theater perfect deal होने वाले है, इनका look मुझे तो अच्छा लगता है, आप मुझे comment section में बता सकते हो कि आपको कैसा लग रहा है, connectivity की बाग करूं, आपको aux connectivity मिल जाते है, bluetooth connectivity मिल जाते है, USB connectivity देखने को मिल जाते है, plus आपक cinematic audio सुनने के शुकीन हो, आपके लिए भी best deal होने है, अगर आपने gaming के लिए home theater लेने है, आपके लिए भी ये home theater perfect हो सकते है, because आपको इसमें gaming mode भी देखने को मिल जाते है, तो आपको तीन mode मिल जाते है, जो भी मतलब, जैसे भी जो काम आप कर रहे हो, उसके according आप adjust कर सकते ह तो आपको Dolby Digital Audio देखने को मिलेगे, तो speakers quality सच में अच्छी होने वाली है, wooden cabinet woofer देखने को मिल जाता है, प्लस इसके साथ आपको air multifunction remote भी देखने को मिल जाता है, अगर मैं बात करूँ इसके weight की, तो आपको 7 kg 940 gram सिर्फ इसका weight देखने को मिल जाता है, तो अगर आपने ज आते हैं, buy करना जाते हो, link provide किया हूँ है, अगर आपने खुद चायूड करना है, photos बगारा देखने है, review पड़ने है, positive comment बगारा पड़ना चाते हूँ, सब कुछ आपको link provide किया हूँ है, उसमें चायूड कर लेना, आपको पता चल देगा, आगे बात करते हैं, number 2 की, number 2 की सबसे पहले बई, मैं आपको यह चीज़ बता देना चाता हूँ, अगर आपने sony की home threaters क्या हो जाना है, मैं आपको इतनी चीज़ कहा देना चाता हूँ, 5000 से लेके 10,000 के price range में, यह home threater आपको perfect and best देखने को मिल जाते हैं, amazon tag मिल जाता है, positive comment इसमें भी देखने को मिल जात sony का brand है, trusted brand है, प्लस बहुत लोगों ने इनको पसंद किया, ठीक है, अगर आप भी करना जाते हो, लेना जाते हो, देखने जाते हो, जैसे भी करना जाते हो, कर सकते हो, main specification की बात कर लेता है, तो सबसे पहले आपको 4.1 channel के साथ देखने को मिलते है, 80 बहुत को output power देखने क मिल जाता है, 4 speakers है, प्लस आपको एक subwoofer मिल जाता है, remote controls मिल जाता है, Bluetooth connectivity आपको मिल जाती है, USB port मिल जाते है, stylish black gloss finish के साथ देखने को मिलेंगे, price की बात करूँ, आपको लाइके ये start हो जाते है, 6000 से and इसका price 8500 तक भी चला जाता है, सभी के buying link के description box में देखने को मिल जाएं के description box में देखने को मिल जाएंगे, वो भी चया उड़ गलना, वो भी आपके लिए perfect deal होने वाले है, अगर आप जादा पैसे पे नहीं कर सकते हैं, अगर आपको ये चीज़ बता देना जाता हूँ, अगर आपका पेड़ 10,000 से अपर है, तब ही मैं आपको ये चीज़ जो भी आपको पसंद आते हैं, आप ले सकते हैं, अगर आपका पेड़ 10,000 से अपर चले जाता है, तो आप जा सकते हो, Sony HT-S20R के और, अगर मैं इन होम देटर्स की बात करूँ, तो स्पैसिफिकेशन की सीदी बात करते हैं, सबसे पहले आपको 5.1 चैनल देखने को मिल जा केबल के साथ, आप इसको अपने स्मार्ट टीवी के साथ अटेच कर सकते हो, मतलो HDMI ARC केबल के साथ, सिनेमेडिक साउंड सुनने के अगर आप शुकिनों, आपके लिए पॉफट डील होने वाले हैं, अगर मतलो Netflix, Prime Video, YouTube वीडियो देखते हैं, यह जादा शुकिनों, आपका कर सकते हैं, आपके लिए यह जो Home Threator है, बहुत ही गुट डील होने वाले हैं, इसको भी लोगों ने बहुत पसंद किया, पॉजिव कमेंटर देखने को मिलेंगे, अगर आपने भी चावड़ करने हैं, ऑफीशल साइड पर देखने हैं, सभी के बाइंक लिंक के डिस्क्र आज रेंज में सैट बैठता है, आप जा सकते हों, मतलो अगर आप पांच हजार के बजर रेंज में जब्रावनिक्स भी ले लेते हो ना, वो भी आपको पैसा वसूल Home Threator देखने को मिल जाता है, अभी यार मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है, खतम, अगर आपको मेरी व आपके साथ शेयर करेंगे यार, तेंक यू